नेहां सीस तिवारी कर रही है लब मैरे शादी वह भी अधर काष्ट में नमस्कार दोस्तों मैं मधूली का आप सब करते हूं आपके अपने यूटूब चैनल जिसका नाम है मधूली का यूपी आर पीयल मैं हूं मधूली का तो दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहल उसका notification सबसे पहले आप तक पहुचे और दोस्तों चलिए आते हैं मेन मुद्दे पर दोस्तों जैसे कि आपको मालुम है नेहा आसीस तिवारी की शादी हो रही यानि नेहा जी की शादी हो रही आसीस जी उनके पहले पती का नाम था जो अब भी वो लगाती है नेहा आसीस तिवारी उनकी सगाई ठी दो दिन पहले हुई है और दोस्तों क्या नेहा जो है वो लब मेरे शादी करें वो भी अधरवाइस काष्ट में और लड़का जो है वो अन्मेरिड है यानि नेहा की तो दूसरी शादी है बलकि लड़के की कहा जा रहा है वो अन्मेरिड है तो क्या नेहा मन पसंद सादी करें अपनी मन पसंद से सादी करें और इतना बड़ा राज सबसे चुपा रही थी और अक्सर उनकी वीडियो में देखने को मिलता था वो अक्सर बोलती थी मुझे शादी नहीं करनी है मुझे कोई शादी नहीं करनी है तो इन सब के पीछा खी राज क्या है दोस्तों आईए आज इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको कुछ पॉइंट बताती हूँ जो कि मुझे भी मालूम चला है सोसल मीडिया के माध्यम से ही तो दोस्तों जैसे कि आपने देखा नेहा की सगाई हुई सगाई में नेहा ने आसीस के मम्मी पापा को भी बुलाया है और जो नेहा की बेटी थी यानि तासी जो है वो अपनी दादी और दादा जी से लगभग 3-4 साल बाद 4-5 साल बाद मिली क्योंकि जब आसीस जी थे तब ही वो अपने दादा जी से मिली थी जब से उसके पिता इस दुनिया से गये उसके बाद नेहा अपने माएके में रहने लगी और जो तासी है अपनी दादा और दादी से नहीं मिली थी तो दोस्तों यहां पर इनके दादा और दादी को भी बुलाया गया था और यहां पर मतलब बहुत ही धूम धाम से किया गया बलकि नेहा कह रही थी कि मैं तो चाहती हूँ सिंपल तरीके से हूँ मगर शामने वाले की भी इच्छा का मान समान करना पड़ता क्योंकि नेहा की तो second marriage है मगर जिस लड़के से नेहा शादी कर रही उसकी first marriage वो उसकी शादी नहीं हुई है तो दोस्तो उस लड़के का नाम भी क्या है आप लोगों को तो पता ही है उसका नाम सुमित महल है सुमित महल सुमित महल उसकी sun name है और सुमित नाम का लड़का है वो भी जबलपुर से है नेहा जबलपुर से है वो भी किस टीबी सीरियल में काम करता है क्या उसका बेऊशा है तो फिरहाल कहा जा रहा है कि जो सुमित है सुमित जी एक बिजनिसमैन है उनका सोसल मीडिया से उनका और उनकी फैमली से कोई मतलम नहीं दूरो तक उनका कोई मत लम नहीं वो एक सोसल मीडिया में नहीं बलकि वो एक बिजनेसमैन है और नेहा की मन पशन इन लोगों की मुलाकात कहां हुई कैसे हुई तो दोस्तों जैसे कि आपको पता हो नेहा के भाई ने नेहा के पिछले जनम दिन में यानि लगभग एक साल हो गए नेहा से वादा किय था कि मुझे promise करो कि मैं तुम्हारी शादी करना चाहता हूं तो नेहा मतलब तयार नहीद थी नेहा रो रही थी नेहा परेशान थी क्योंकि नेहा का मानना था की अगर मैं दूसरी शादी करूंगी तो मेरी बेटी तासी का प्यार बढ़ जाएगा पता नहीं सामने वाला मेरी बेटी को प्यार करेगा कि नहीं करेगा और मैं दूसरी शादी नहीं करूंगी क्योंकि फी मुझे दूसरे की घर की दूसरे की जिम्मेदारिया हो जाएंगी अभी मुझे सिफ और सिफ अपनी बेटी तासी का ही प्यार मुझे दिखता है तासी के लिए ही मैं उन्दा लाग रुपए हर मन्त उनकी इंकम होती है और इस टाइम जैसे सगाई की जो वीडियो उनकी चल रही वो सब टेंडिंग पर जा रहे हैं उनकी उनके वीडियो को सभी को इंतजार रहता है तो नेहा को यह नाम अगर यह सहरत अगर मिली है तो नेहा के खोए हुए पत यानि आसीस जी से नेहा की पहचान हुई वो दोनों लोग टिक टॉक पे वीडियो बनाते थे उसके बाद वैरल थे फी आसीस जी का इस दुनिया से चले जाना नेहा जी का यूटूब चैनल फी नेहा जी ने बनाया उस पे काम करना मगर तब भी नहीं कोई नेहा जी को जा में आके फी उसके बाद दोस्तों तभी से नेहा असीस तिवारी वैरल हुई यूटूब पे ज्यादा क्योंकि टिक टॉक पे तो वो वैरल थी ही मगर उनको कोई यूटूब पे उतना नहीं जानता था मैं अपनी पर्शनल नी बात करूए मैं भी नहीं जानती थी उनको फ आने लगी तो यह तो उनकी कुछ लाइब की बाते हो गई और नेहा आसीस तिवारी एक कपड़ों की सौप खोली हैं जिस पे उनके यहां कपड़ों की डिजाइन होती है कपड़े बनते हैं नेहा आसीस तिवारी खूद उसमें स्टैचिंग करती हैं तो दोस्तों आपको कशचा दे हैं और नेहा आसीस तिवारी बहुत ज्यादा खूस हैं क्योंकि वह जिससे सुमित महल से साधी कर रहे हैं सुमीत जो है क्यों कि नेहा असीस तिवारी ने मतलब जिससे उन्होंने कहा था कि मैं शादी करूंगी वो उससे मेरा मतलब एक ही सवाल रहेगा कि मुझे कम अपना है मेरी बेटी को सबसे ज़्यादा प्यार दे क्योंकि तासी को अपने पिता का प्यार नहीं उतना मिला उससे वो प्यार चाहिए तो नेहा असीस्तिवारी की जिसके साथ साधी हो रही है वो नेह मिध्फ रहते हैं मगर दोस्तों यहां पे जो उनकी सासु मा हैं उन्हों ने कहते हैं सगी सगी नातिन से ज्जादा भी वो आईं वो प्यार की मगर दोश्तों मुझे बूरा उस उस पीता को लग रहा था उस मा को देखके ज्स टाइम पे मैं नहा असीस्टिवारी की इंगेजमेंट हो रही थी उनके ससूर के शाद जब रिंग एक दूसरे को पहना रहां थे तो उनके सास ससूर की आख में आसू भी थे और खुसी भी थी आसू इस बात के लिए थी कि आज उनका बेटा इस दुनिया में होता, तो शायद ये दिन ना देखते हैं, एक सास ससुर के लिए बहुत बड़ी बात होती है, कि उसकी बहु किसी और की होने जा रही है, और दोस्तों यहां पर आप जानते ही हैं, कि नेहां असीस्तिवारी अपने सास ससुर को, पहले व भुलवाई वो चाहती थी, कि उनका असिरवात बना रहे मेरे उपर और मेरी बच्ची के उपर भी, क्योंकि में सगे तो दादी दादा वही हैं, और हमेशा रहेंगे, और दोस्तों यहां पर जो सुमित हैं, सुमित जो हैं अन्मारिड हैं, उनकी एज कहा जा रहा है, कहना है, दोस्तों, तो दोस्तों, आप लोगों को क्या लगता है, कि नेहा असिस्तिवारी ने लब मेरे शादी की है, क्या यह सच है, नेहा असिस्तिवारी जो लब मेरे शादी की, तो दोस्तों, कहा जा था, नेहा असिस्तिवारी के जब भाई ने इस बात को यूटूब पर ऐलान किया था कि मैं अपनी बहन के लिए रिस्ता देख रहा हूं और कोई अच्छा रिस्ता हो तब भी मैं शादी करूंगा तो दोस्तों उधर और आसीजीजीका बिजिनसमैन तो है हैं बिजनसमैन के साथ एक फोटोग्राफी भी करते हैं वो बहुत अच्छी फोटो कीछते हैं उसकी इडीटिंग बहुत अच्छी करते हैं उन्हें बहुत ज़्यादा सौक भी है कहा जारा को फोटो ग्राफिंग का काम करते हैं और दोस्तों इधर ये भी कहा जारा है कि नेहा असीस्तिवारी के जो भाई ने जब ये एनॉंसमेंट किया था कि नेहा की मुझे शादी करनी है और कोई दोस्तों सुनने को मिला है कि नेहा के लिए विदेश से भी रिष्टे आते रहें नेहा के लिए विदेशी लड़के भी ओफर करते रहें कि मुझे शादी करनी है क्योंकि नेहा एक ताइलेंटेड लड़की है दूसरी बात नेहा एक वैरल भावी भी है क्योंकि नेहा के जब पती इस दुनिया में नहीं रहे उसके बाद से नेहा पहले भी वो नेहा जो है टिक टॉक पे वाइरल थी मगर उसके बाद बैंड हो गया तब यह यूटूब पे आई और जो श्टोक पे इनकी वीडियो गई तब से नेहा वाइरल चल नहीं दोस्तो तो नेहा के लिए अफर आते गए हैं कि मुझे से शादी करो मगर इनकी जो फैमली थी वह बहुत सो समझ के और अच्छा घर देख के नेहा के शादी की दोस्तों कहा जारा है शुमित जो है वो भी जबल्पूर से ही है और जैसे कि नेहा लोग भी जबल्पूर में ही रहती हैं तो सुमित भी जबल्पूर से है फैमली ने सेलेक्ट किया तब जाके नेहा कैसे भी करके हां की क्योंकि नेहा तो चाहती ही नहीं थी कि वो शादी करना मगर देखो नेहा की यह संसकार है जो लोग कहते हैं नेहा लब मैरे शादी कर रहें तो जी नहीं नेहा लब मैरे शादी नहीं कर रहें नेहा की फैमली न कहा जाता है जिस लड़की के पती इस दुनिया में नहीं रहते हैं, उसे मैके में भी परायक कर दिया जाता है, बहुत कम ऐसे घर होते हैं, जो मैके में अपनी बेटी को रखते हैं, और सिवकार करते हैं, तो दोस्तों जैसे कि आपको पता है, नहा की भाई भावी भी बहुत अच्छे हैं, बहुत ही अच्छे भाई भावी नहा ने पाए हैं, जितना टाइम अपने घर में बिताई हैं, उसके माबाप गाउं का घर छोड़के नहा के लिए जबलपुर में सेट हुए, कि नहा आग सुमित पैसों के लिए साधी नहीं किये, वो खुद एक बिजनेसमेन हैं, वो अच्छा खासा कमाते हैं, बट उनकी फैमिली जो है सोसल मीडिया से, मतलब दूर दूर तक है, उनका कोई वो नहीं, इसलिए नहा ने जादा लोगों को जो इनके सोसल वरकर हैं, इनके साथ के सारे यूटुपरों को नहीं बुलाएं, लोगों का कहना है, जब नहां चोटा सा चोटा, इनके यहां कोई करकरम होता था, तो सभी यूटूपर जाते थे, बलकी इस बार नहा ने नहीं बुलाएं, तो दोस्तों, यहां जो सुमित जीके, यानि की जो सुमित है सुमित की तरफ से जो फैमली थी उने को ज़ादा ये सब पसंद नहीं था वो देखते हुए नेहा ने ज़ादा किसी को नहीं बुलाया तो दोस्तों नेहा आसीस तिवारी और शुमित जीस की जोड़ी कैसे लगी और दोस्तों लोगों के ये भी कमेंट है मैंने कमेंट सेक्शन में जाके कमेंट पढ़ें नेहा से रिक्वेस्ट किया दा रहा कि आप आसीस जी का नाम कभी मत हटाना ना तो यूटूब से और ना ह से क्योंकि आजी से ही आपको ये फेम मिला सही आज सारी दुनिया आपको जानती है तो दोस्तों ये बात किलियर हो गई कि नेहा के घर वालों ने jugar स debates बलकी नेहा कोई लब मैनेसल नहीं कर रही तो दोस्तों इस वीडियो को यहीं करते हैं और कल मिलते हैं कच्छे से वीडियो में और दोस्तों आप लोगों से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है अगर आप इसे में नए हैं तो प्लीज सस्क्राइब माई चैनल बगल में बेल आइकन है उसे भी प्रेस करें जैसे में कोई नया वीडियो डालू उसको नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे और दोस्तों प्लीज मेरे चैनल को सस्क्राइब कीजिएगा धेर सारा प्यार दीजिएगा क्योंकि मैं टेंडिंग टॉपिक पर ही वीडियो बनाती हूं जो चीज वाइरल होती है वो मैं आप लोगों तक पहुचाने की कोसिस करती हूं तो मेरी नोटिफिकेशन पाने के लिए आपको छोटा सा काम तो करना ही होगा मेरे चैनल को सस्क्राइब पीजिए मैं मिलती हूं नेश्ट वीडियो में तब तक के लिए पापाई